नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर कहा हूं एक इस तरीके का पीस जो कि आज कल बहुत जादा ट्रेंड में हैं इसमें क्या होता है जो कटिंग होती है यह होती है प्लाजो के इसाथ से जैसे प्लाजो कटिंग किया जाता है और जो हम बनाते है इसको सलवार के according बनाया जाता है कैसे की नीचे आप देख रहे होंगे यहाँ पे मोरी में हमने इस तरीके से यह प्लेटे डाली भी हैं तो मोरी प्लेट वाला आप इसको पलाजो बोल सकते हो मोरी प्लेट वाला इसको सलवार बोल सकते हो अफगानी सलवार बोल सकते हो इसकी लुक बहुत ही प्यारी आती है बिलकुल अलग सी डिफरेंट सी लुक आती है और आज कर ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है तो आईए सीखते हैं इसकी कटिंग और स्टिचिंग कैसे की जाएगी दोस्तों जो आपने इस्टेट सलवार देखी है उसे आप इस्टेट पलाजो भी बोल सकते हो मोरी पलेटेट पलाजो भी बोल सकते हो या फिर आप उसको मोरी पलेटो वाला जो सलवार होती है वो भी बोल सकते हो से बनाने के लिए हम आप यह लिया हुआ है कपड़ा. औप पढ़ा है हमारे पास सब दो मीटर और यह है हमारे पास नाप सबसे पहले हम नाप जाल लेते हैं देखें हमारी फुल जो लेंद होगी 38-श और हमने तनी त्यार रखनी है वो रखनी है 37-श मोरी रखनी है और लिख हैं 52 inch और वेस्ट है पहरी 40 inch वेस्ट का को कटिंग बताएंगे या की तरीके से करते हैं तो सब्से पहले'll पास कपड़ा है इसको हम एक बिचाने का को प्रीकर आगे जैसे हम प्लाजो कटिंग करते हैं खुले वाला वैसे हमें इसको बिछाना है तो पूरा कपड़ा ऐसे होगा हमारा सवा दो मेटर यह डाइमेटर फिर इसको हम यहाफर डबल कर लेंगे ऐसे इस तरीके से हम इसको डबल कर लेते हैं और डबल करने के बाद अब हम इसको फिर से फोल्ड लगाएंगे यह फोल्ड हमारा इस तरीके से होगा ऐसे यह वाला पार्ट जो होगा हमारा बंद रहेगा और इस साइड में हमारी चारो करनी आ जाएंगी तो अच्छे से इसको कर लेंगे हम सैट तो यह देखे फ्रेंट हमने इस तरीके से यहां पर एक कपड़ा जो है अच्छे से सैट कर लिया है अब बात करें फोल्ड की एक हमारा यहां पर यह होगा दूसरा फिर तीसरा और चोथा और यहां पर यह रहेगा बंद इस साइड में यहां पर आप देखोगे तो बंद रहेगा इस तरीके से हमने कपड़े को सैट किया है अब हमें सबसे पहले एक सीधा निसान लगाना है उपर की साइड इसके बात हमें यह दूसरा निसान यहां पर तीन इंच नीचे लगाना है यह हमारा तीन इंच निची रहेगा निसान ये मैंने इसलिए लगाया है आपको स्टिचिंग करते वे या कटिंग करते वे पता लग जाएगा जब मैं कटिंग करूँगा आ गया आगे कि ये निसान मैंने क्यों लगाया है तो ये उपर हमने लाश्टिक के लिए नहीं लगाया है निसान बैक साइड का आसन बढ़ाने के लिए हमने ये निसान लगाया है अब आ जाते हैं हम यहां से लेंथ पर तो हमें उपर की साइड यहां पर लाश्टिक डालनी है फुल लाश्टिक डलेगी तो हम यहां पे एक इंच का यह निसान लगा लेते हैं इस तरीके से यहां पे हमारा उपर एक्स्ट्रा रहेगा तो यहां से लेनी है हमें लेंट तो यहां से हम इस तरीके से यह देखे यह लेंट लेंगे जितनी हमारी तयार रखनी है हमें लें 37 इसके बाद यहां पे हमारे नीचे की साइड पट्टी आएगी एक्स्ट्राम पट्टी लगाएंगे तो वो हमारा मार्जन आ जाएगा और आदा इंच यहां पे ज़्यादा आ जाएगी तो यहां पे पूरा लेंद का अमने निसान लगा लिया है इसके बाद हमें आशन का निसान लगाना है इंचे टेप को ऐसी रखेंगे देखे हमारी फूल लेंद है यहां पे 38 इंच तो इसका चोथा भाग होगा हमारा 9.34, 9.5 इंच इसके बाद हमें इसमें 3.5 इंच यहां पे बढ़ा लेना है तो यहां पे हमारा आशन यह वाला तियार आजाएगा 30 इंच तो 13 इंच हमारा बिल्कुल ठेक रहेगा आशन इस निसान को भी हम आगे तक बढ़ा लेते हैं और यहां पे लगाते हैं साइज के निसान साइज के अकोडिंग हम निसान लगाते हैं हिप है हमारी यहां पे 52 इंच तो 52 का हमारा चोथा बाइसा होता है 13 इंच तो 13 इंच पे हमने पहला निसान लगाया है इसके बाद हमें लूजिंग देनी है देखे, मैं हमेसा बताता हूँ, जिनका नॉर्मल साइज होता है, उनके लिए आप ताइज की लोजिंग रखें, और जो हेवी साइज है जैसे 52 इंच है, तो उनके लिए आप यहाँ पे तीन इंच की कम से कम लोजिंग दें, ठीक है? तो यह हमने तीन इंच की लोजिंग दी तो यहां पर हम इस निसान को इस तरीके से मिला लेंगे और यहां पर डाल देंगे गोलाई यह अमने गोलाई डाल दी है इसके बाद आपका यहां पर इस ट्रेट रखना है इस तरीके से हम बिल्कुल सीधा रखेंगे अगर आप इसको थोड़ा लूज करना चाहें तो भी लगा लिए अब बात आ जाती है यह मैंने ओपर की साइड जो निसान लगाया है इसका हमें क्या करना है तो हमें बैक साइड वाला आसन बढ़ाना होगा तो हम यहां पर कैसे कटिंग करेंगे जो हमारा ये वाला पोइंट है इस पोइंट से तो यहां पर हमने बैक साइड वाला आसन बढ़ाना होता है तो इसलिए हमने यहां पर यह तीन इच का एक्ष्ट्रा लिया है तो इस निसान को हम यहां पर इस तरीके से मिलाएगे तो यहां पर आपका जो आसन होगा बैक साइड वाला बिल्कुल परफेक्ट आएगा जब हम हम इसको बढ़ा के cutting करते हैं तो यहां पर हम इस तरीके से इसको cutting करेंगे तो यह देखे friends हमने यहां पर cutting जो है अपनी कर ली है इसके बाद आप यहां पर देख रहे होंगे कि हमने ऐखे on the corner let's meet the तो अब आपर हमने यहां पर क्या करना है दो पलो को इस तरीके से उठाना है और यहां पर इस पीश को पूरा इस तरीके से open करते में बिच्छा जए जब हमारा यह तूरा पीस open हो जाएगा यहां पर तो हम इस तरीके से यहां पर इस निशान के उपर कटिंग करेंगे तो यहां पर यह दोनों हो जाएंगे हमारे फ्रेंट के इस तरीके से यहां पर यह देखिए यह आसन हो जाएगा और यह वाले दोनों हो जाएंगे हमारे यहां पर बैक साइड के यह बैक साइड रहेगी तो बैक साइड का जो आसन होगा आपका यहां पर य जैसे आपने यह देखा है प्लाजो जो है प्लेटो वाला तो हमें प्लेटे डालनी है तो यहां पर हम इस तरीके से एक सेंटर में प्लेट डालेंगे बोक्स प्लेट और बाकी की प्लेट हम इस तरीके से डालेंगे यहां पर ऐसे इस तरीके से डलती चले जाएंगी तो इसक यहां पर में बतादू दो आसान हमने इस तरीके से पकड़ने है फ्रेंट वाले अलक से स्टिच करने और बैकिसाइड वाले अलक करने है तो आप ध्यान रखें क्योंकि और इसमें पता भी लग जाता है कि front के हमारे कौन से हैं और back side के कौन से तो यहाँ पे हम इस तरीके से आधा इच का margin लेते हुए सिलाई लगाएंगे और इनको attach कर लेंगे कर देखें इस तरीके से यहाँ पे front का आशन जोड़ लिया है और नीचे वाला हमारा back side का होगा अब इन आशन को हम यहाँ पे ऐसे मिला लेते हैं तो आप देखोगे यहाँ पे back side वाला आशन हमारा बड़ा है और front का छोटा है तो इन चीजों का आपको धियान रखना है अगर आपको perfect stitching सीखने हो और perfect काम करना हो तो इन छोटी छोटी चीजों का धियान रखना जरूरी होता है इसके बाद हम यहाँ पर लाश्टिक डालने के लिए हम ने यहाँ पर पड़ी ली है इसकी चोड़ाई लेनी है आपने 4 से सवा 4 इंच की यह देखे है 4 से सवा 4 इंच की हमारी यहाँ पर यह पर इसको हम पहले attach करेंगे तो यहां पे हम इस तरीके से रखेंगे ऐसे किसी भी पॉइंट से आप अटेच कर सकते हैं कोई ऐसा नहीं है कि आपने ऐसा कुछ देखना है तो यहां पे हम आदा इंच का मार्जन लेना है और इस तरीके से पूरी पट्टी को अटेच कर लेना है झाल झाल पूरी राउंड में पट्टी लगा ली है इस तरीके से और यहां पर जोड भी लगा दिया है इसके बाद हमें यहां पर लाश्टिक लगा ली है तो लाश्टिक जैसे मैं हमें साब बताता हूँ जितना हमारा कमर का नाप होता है जैसे 40 है तो उसमें से हमने 3 इंच माइनस किया है तो 37 37 की हमने यहाँ पर Elastic cutting कर लिए है और इसमें यहाँ पर जोड लगा दिया है round करने के लिए यहाँ को यहाँ पर ध्यान रखना है इस Elastic को हम यहाँ पर इस तरीके से रखते हैं ऐसे यहाँ पर ऐसे रखेंगे ऐसे और ऐसे रखने के बाद यहाँ से हम फोल्ड लगाएंगे और यह फोल्ड फिर हम ऐसे लगाएंगे तो आपकी यहाँ पर बिल्कुल फिनिसिंग के साथ में Elastic का जाएगी ऐसे तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे इसको इस तरीके से रखते जाएंगे ऐसे और यहाँ पर फोल्ड लगाते वे ऐसे सिलाई लगाते जाएंगे तो यह देखे फ्रेंस हमने इस तरीके से यह लाश्टिक यहाँ पर डाल ली है लेकिन अभी क्या आओगा हमारा कहीं पर बल जादा है और कहीं पर कम है तो इसको हम इस तरीके से सभी जंगे से ऐसे खीचेंगे और तीन चार बार इसको आपने इस तरीके से खीचना है तो चारो साइड हमारी बिल्कुल अच्छे से बल ला जाएंगे देखिए चारो साइड में बिल्कुल फिक्स आचुके हैं इस तरीके से अब हम इसके सेंटर पॉइंट में एक सिलाई लगा देंगे जिससे कि ये अंदर की लाश्टिक घूमती नहीं है पलटती नहीं है तो यहां पर सेंटर की सिलाई लगा लेता हूँ तो यह देखे अब तो यह देखे अब नहीं इस तरीके से यहां पे बहुत सुन्तर तरीके से लाश्टिक डाल ली है और आपको यहाँ पे मैं बता दू फ्रेंट वाला आसन और बैक वाला आसन क्योंकि सेम जब कपड़ा होता है तो कहीं बार पता नहीं लगता जो पहनते हैं ग्राथ तो वो गलती कर देते हैं इसलिए हमने बैक साइड में यहाँ पे एक हलकी सी लुपी लगा दी है तो यह बता दिया जाता है कि यह बैक साइड वाला आसन है तो इस तरीके से फ्रेंट में या बैक में आप कहीं भी एक छोटी सी लुपी लगा दें इस तरीके की तो यह हमारा फ्रेंट रहेगा जो छोटा है और यह बैक साइड रहेगी तेखिए उपर से हमने इस तरीके से तियार कर दिया है जैसे नूर्मल प्लाजो तियार किया जाता है इसके बाद आ जाते हैं हम मोरी वाले पॉइंट पे क्योंकि इसी को हम अफगानी सलवार बोलते ह प्लेट प्लाजो मोरी वाला तो यहां पे हमें सेंटर पॉइंट बनाना है मोरी का यह है मोरी वाला पाट तो यह हमारा सेंटर पॉइंट होगा यहां पे ऐसे किसाल लेना है कट लगा लेना है इसके बाद हमें यहां पे बोक्स प्लेट डालनी है तो इस साइड से हम यहां पर श्टार्ट करेंगे ऐसे यह हम यहां पर डालेंगे box plate एक हमने इधर का फोर्ड लगाए हैं दूसरा हम यहां पर इस साइड का लगा देंगे इस तरीके से यह हमारी box plate हो जाती है इसके बाद सभी plate हम यहां पर डाल जाएंगे ऐसे हमने यहां पर साइड रखना है मोरी का साड़े छेंच तो यह देखिए यह plate हमारी बिल्कुल ठीका रही है यहां पर एक दो प्लेट डालेगी तो बिल्कुल ठीका जाएगा यहां पर हमने एक plate यह दाल ली है इसके बाद फिट चेक कर लेते हैं सेंटर से यहां से आपको चेक करना होगा तो यहां पर हमारी इस लाई आ जाएगी पहुंचे की तो यह बिल्कुल ठीका आएगा तो यह देखें यहां पर हमने plate डाल ली है तो यह total हमारी plate आई है एक दो तीन चार पांच है साथ और यह box plate आट वी तो हम साथ plate इस side में डाल लेंगे अब जब हमारी plate डिल जाएगे इसके बाद हमने नीचे की side यहां पर पहुंचा अटेच करना है तो यहां पर हमने इस तरीके से यह एक बुकरम की पटी ली है यहां पर एक से सवाइच की और इसको हमने paste कर लिया है दूसरी side में हमारी यहां पर कनी रहेगी तो ऐसे इसको fold कर देंगे तो यहां पर कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी अगर करनी नहीं है तो आप इसको fold कर ले तो कैसे भी करके आपने यहां पर यह अटेच करनी है जैसे normal belt की जाती है तो यहां से हम इस तरीके से रखेंगे एसे और आधा इंच के मार्जन देते वे शिलाई लगाएंगे इसके बाद हम यहां पर इसको इस तरीके से पलटते वे और यहां पर यह मार्जन का दियान रखेंगे यह अंदर की side रखना है और उपर से सिलाई लगा देनी है किनारी की देखिए यहां पर मोरी जो है हमने अटेच कर लिए है इसके बाद हम यहां पर एक एक पैर की सिलाई लगाते जाएंगे तो यहां पर पूरी मोरी को हमने कवर करना है सिलाई उसे तो यह देखिए यहां पर हमने मोरी पे सिलाई लगा लिए है नीचे की साइड भी हमारी पूरी फिनिसिंग रहेगी उपर की साइड भी और पूरा पोंचा हमारा यहां पर तियार हो जाएगा तो जैसे मैंने यह वाला पोंचा तियार किया है सेम दूसरा करने के लिए भी हमने यहां पे बुकरम पेश्ट की हैं तो दूसरा पोंचा भी हम तियार कर लेते हैं तो यह देखे फ्रेंस हमने एक मोरी यहां पर यह तियार कर ली है दूसरी मोरी हमारी यहां पर यह तियार हो जाती है इसके बाद हमें यहां पर इनको सीलना है यहां से साइड से तो ऐसे हम यहां पर इस तरह के से रखेंगे और मिलाएंगे और यहां पर जितना भी आप लागेंगे देखे फ्रेंश, हमने मसीन का काम पूरा कंप्लीट कर लिया है और मैं आपको यहां पर दिखाऊ हूँ पूरा का पूरा पीश हमारा रेडियो हो जाता है. इसको आप प्लाजों बोल सकते हो मौरी प्लेटेड वाला तो मौरियों में जिसमें प्लेटेड वालती हैं वह हमने यहां पे प्राजों तियार कर दैए है उपर की साइड यहां पे आप देख रही होंगे front जो है हमारा यह यहँ पे यह आफंड वाला है क्यों की चोटा है और back side हमने बढ़ा के cutting कि है तो back side भी हमारी पूरी prob पर यहां पर ऐसे आ जाएगी पूरा तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं एक नहीं वीडियो के साथ बहुत बहुत धन्यवाद